जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग कर्मचारियों जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहां से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज अंबाला से। यहां पर बता दें आप लोगों को, नगर निगम में जो क्लर्क लगे हुए हैं साथियों kaushal rojgar nigam के माध्यम से, उन सभी का दोस्तों यहां पर टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहां पर बताया गया है, देख सकते हैं, शहर नगर निगम में रोजगार kaushal rojgar nigam के तहत करीब 45 क्लर्कों की गुणवत्ता व दक्षता जांच के लिए टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा। निगम आयुक्त ने ट्रेनिंग के बाद कार्यभार संभालते ही यह आदेश जारी कर दिए हैं। जी हां दोस्तों, बता दें यहां पर आप लोगों को कि बहुत सारे जो क्लर्क लगे हुए हैं kaushal rojgar nigam के माध्यम से, वो काम करने के समय पर कई बार बहाना बना देते हैं कि उनको टाइपिंग नहीं आती है या फिर वो काम को टालने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह की परेशानी को देखते हुए यहाँ पर निर्णय लिया गया है निगम आयुक्त के द्वारा कि इन क्लर्कों का दोस्तों टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो अब इनके सामने परेशानी खड़ी हो गई है। बहुत सारे इनमें ऐसे भी हैं जिनको टाइपिंग टेस्ट हिंदी तो दूर की बात है, इंग्लिश आ, मतलब एक तरह से इंग्लिश तो दूर, इंग्लिश या फिर मान लीजिए हिंदी, इनमें से कोई सी नहीं आती। हिंदी तो फिर भी काफ़ी सारे जो कैंडिडेट हैं उनको नहीं आती होगी, लेकिन इंग्लिश तो कम से कम आनी ही चाहिए, यहाँ पर ये बात भी कह सकते हैं। बताया गया है पिछली बार साल 2014 में यहाँ पर आखिरी बार निगम के कच्चे कर्मचारियों का टेस्ट लिया गया था, टाइपिंग टेस्ट। तो उसके बाद अब ही यहाँ पर दोबारा से टेस्ट लेने के इन्होंने यहाँ पर एक तरह से तैयारी कर ली है नगर निगम ने। तो पैंतालीस क्लर्क हैं यहाँ पर और इनके अंदर अब ये बेचैनी बढ़ गई है जिनको भी टाइपिंग टेस्ट देना है या फिर टाइपिंग नहीं आती है, खासकर इंग्लिश की तो आनी ही चाहिए, जैसा कि हमने आप लोगों को बताया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए, अतिथि अध्यापक भी सरकारी खर्च पर कर सकेंगे सैर सपाटा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बता दें जो गेस्ट टीचर लगे हुए हैं सरकारी स्कूलों में, अब दोस्तों लगभग चौदह हजार के करीब जो गेस्ट टीचर हैं इनको एलटीसी जारी करने के यहाँ पर आदेश दे दिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, एलटीसी का लाभ इनको दिया जाएगा गेस्ट टीचरों को साल 2020 से 2023 तक। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है इनकी एलटीसी जारी करने के आदेश दे दिए गए हैं। इस पर स्पेशल लेटर भी जारी कर दिया गया है। उस लेटर पर हमने मॉर्निंग में वीडियो भी बनाई थी, तो वो लेटर आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नरवाना से देख लीजिए अगली खबर, यहाँ पर आउटसोर्सिंग कर्मचारियों का बकाया वेतन न देने पर यूनियन ने जताया है रोष। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है नरवाना से पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल वर्कर यूनियन के दोस्तों स्वास्थ्य ब्रांच की यहाँ पर कर्मचारियों की बैठक हुई है। बताया गया है यहाँ पर काफ़ी सारे कर्मचारी जो हैं वो परेशान हैं अपनी सैलरी को लेकर। यहाँ पर देख सकते हैं संगठन ने बैठक में काफ़ी देर तक बातचीत की और फैसला लिया है कि आउटसोर्सिंग के मासिक वेतन की जो राशि है लगभग इक्यासी बताया गया है इक्यासी हज़ार तेरह सौ साठ रुपये ठेकेदार यहाँ पर कोई नाम दिया हुआ है रामेर सच्चा खेड़ा के खाते में डाल दी गई है। लेकिन दोस्तों अभी तक क्या हुआ है कि कर्मचारियों के खाते में सैलरी नहीं आई है। जी हाँ दोस्तों, इक्यासी हज़ार तेरह सौ साठ रुपये यानी कि ठेकेदार को तो मिल गए हैं, लेकिन ठेकेदार ने कर्मचारियों के खाते में नहीं डाले हैं। कर्मचारियों को काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर वेतन नहीं दिया जा रहा है, जिससे कर्मचारी यहाँ पर नाराज है। हालांकि विभाग की तरफ से भी कार्रवाई की गई है। यहाँ पर देख सकते हैं, बताया गया विभाग ने शिकायत पर अमल करते हुए, यानी कि कर्मचारी ने शिकायत की भाई हमें सैलरी नहीं दे रहा ठेकेदार, तो विभाग ने ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई की है और सात जून को सदर एसएचओ को लिखित शिकायत देकर एफआईआर भी दर्ज कराई है। लेकिन पुलिस ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की ठेकेदार के खिलाफ।
जिस वजह से यहाँ पर कर्मचारी नाराज है। तो कर्मचारी चाहते हैं कि इनको दोस्तों सैलरी जारी की जाए। बड़े दुख की बात है यहाँ पर इस तरह से कर्मचारी परेशान है, उनका वेतन रुका हुआ और पुलिस ने अभी तक कार्रवाई नहीं की है लिखित में देने के बावजूद भी। किस तरह के हालात है आप लोग समझ पा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं, यमुनानगर से एक खबर ले लेते हैं। यहाँ पर बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा अवसर, प्रत्येक ब्लॉक में लगेगा रोजगार मेला। जी हाँ दोस्तों, जल्दी से आप लोगों को बता देते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है यमुनानगर में दोस्तों प्रत्येक ब्लॉक में जो प्रताप नगर है, जैसे यहाँ पर तेईस जून यानी कि आज वो हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर जगाधरी में छब्बीस जून, सरस्वती नगर में सत्ताईस जून और रादौर में अट्ठाईस जून को दोस्तों ये रोजगार मेला लगेगा सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक। इसमें सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइजर के पदों पर भर्ती की जाएगी। शारीरिक कद की अगर बात करें तो यहाँ पर एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, छाती अस्सी से पचासी सेंटीमीटर, योग्यता दसवीं पास होना चाहिए। जो भी इच्छुक कैंडिडेट है अपने सभी प्रमाण पत्र वगैरह जो भी उनकी क्वालिफिकेशन लेकर अपना इसमें पहुंच सकता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर महेंद्रगढ़ भास्कर से खबर है, मांगों को लेकर आशा कार्यकर्ताओं ने किया है प्रदर्शन। जहां दोस्तों यहाँ पर जिला उपायुक्त के मार्फत मुख्यमंत्री को ज्ञापन प्रेषित किया गया है। तो क्या है इनकी प्रमुख मांगे, जल्दी से देख लीजिए। आशा वर्कर की लंबी सेवाओं को देखते हुए सर उन्हें सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाए, कम से कम छब्बीस हजार रुपये न्यूनतम वेतन दिया जाए, सेवा के दौरान मृत्यु होने पर एक्सग्रेशिया का लाभ दिया जाए, रिटायरमेंट पर एक मुश्त दस लाख रुपए की राशि दी जाए, सामाजिक सुरक्षा पेंशन ग्रेजुएटी का लाभ भी दिया जाए। तो इस तरह की मांगों को लेकर यहाँ पर दोस्तों आशा कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रही हैं। महेंद्रगढ़ से ही खबर है अगली, यहाँ पर मिड डे मील कार्यकर्ताओं ने जुलूस निकालकर सांसद को सौंपा है ज्ञापन। चार दिन से चल रहा धरना प्रदर्शन सांसद के आश्वासन पर स्थगित। जी दोस्तों, सांसद महोदय ने फिर जब आश्वासन दिया तो इन्होंने अपनी मांगों को लेकर जो प्रदर्शन चल रहा था इनका उसको स्थगित कर दिया है। बताया गया है यहाँ पर भाई कर्मचारी का इनको दर्जा दिया जाए और एक्सग्रेशिया का लाभ ये भी मांग रही है। ड्रेस की राशि जो छह सौ रुपये इनको मिलती है वो कम है, दो हजार रुपये इसको बढ़ाकर किया जाए। मुख्यमंत्री ने साल 2018 में सभी कुक कम जो हेल्पर हैं, जो मिड डे मील कर्मचारी हैं, मुख्यमंत्री समृद्ध योजना लागू करने की घोषणा की थी, जो पाँच वर्ष बीत जाने के बाद भी लागू नहीं हो पाई है। और यहाँ पर छात्रों का अनुपात भी जो एक अनुपात पच्चीस है उसको एक अनुपात पंद्रह किया जाए। तो इस तरह की मांगों को लेकर यहाँ पर जो मिड डे मील कर्मचारी हैं उन्होंने प्रदर्शन किया और सांसद महोदय को ज्ञापन सौंपा है। भिवानी से देख लीजिए, आंदोलन की तैयारियों में यहाँ पर सर्व कर्मचारी संघ मीटिंग है दोस्तों, बताया गया है कल। जी हाँ दोस्तों, सरकार की वादा खिलाफी से तंग आकर सभी विभागों के कच्चे पक्के कर्मचारी एकजुट हो गए हैं और प्रदर्शन करने की यहाँ पर तैयारी कर ली है। सर्व कर्मचारी संघ के तत्वावधान में 24 जून को दोस्तों यहाँ पर जिला स्तरीय पर एक तरह से मीटिंग होगी और उसमें फैसला लिया जाएगा। इन्होंने यहाँ पर बताया है कि सभी विभागों के कच्चे कर्मचारियों को बिना किसी शर्त के पक्का किया जाए, समान काम समान वेतन लागू किया जाए, सुरक्षा की गारंटी दी जाए, पुरानी पेंशन बहाल की जाए। तो इन्हीं मांगों को लेकर कल यहाँ पर मीटिंग होने जा रही है। रोहतक से देख लीजिए अगली खबर, यहाँ पर प्री मानसून में शहरवासियों की बढ़ सकती है मुश्किलें, पूरी न होने पर यहाँ पर बताया गया मांगे पूरी न होने पर सीवरमैनों ने दी है हड़ताल की चेतावनी। जी दोस्तों, सीवरमैन परेशान है, उनकी सैलरी नहीं आई है अभी तक। यहाँ पर बताया गया बाईस जून होने के बावजूद भी अभी तक इनकी सैलरी नहीं आई है, जिसे कर्मचारी यहाँ पर नाराज हैं। और दूसरा वेतन विसंगतियां हैं, जो नए सीवरमैन लगे हैं उनकी सैलरी है साढ़े सोलह जो पुराने सीवरमैन है जो 10-12 साल से काम कर रहे हैं उनकी है साढ़े तेरह हज़ार। तो यहाँ पर काफ़ी अंतर हो गया है, जिसे कर्मचारी नाराज है। उन्होंने कहा है कि अपनी यहाँ पर दोस्तों जो वेतन विसंगतियाँ उनको दूर किए जाए, यानी कि सभी की सैलरी बराबर हो। दूसरा यहाँ पर बताया गया है एसडीओ विनीत रोहिला से मिलकर इन्होंने अपना मांग पत्र जो सौंपा है और एसडीओ साहब ने बताया कि वेतन भुगतान की फाइल चंडीगढ़ मुख्यालय को भेज दी गई है। सरकार की ओर से कौशल रोजगार के तहत बजट दिया जाना है, पैसे आते ही भुगतान कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर बता दें विभाग के पास अपना बजट नहीं है फिलहाल इनको देने के लिए। हांसी बरवाला से खबर है, जल्दी से देख लीजिए। मांगों को लेकर कर्मचारियों की गेट मीटिंग दूसरे दिन भी जारी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मांगों को लेकर नगर पालिका कर्मचारी संघ के कर्म संबंधित यहाँ पर कर्मचारी बैठे हुए हैं, अपनी मांगों को लेकर साधारण सी मांगे हैं लेकिन वो भी पूरी नहीं हो रही हैं। देख लीजिए यहाँ पर एलटीसी का लाभ दिए जाने, साबुन तेल पानी के पैसे वगैरह जो भी बेसिक सामान मिलता है उसके लिए, और साल 2014 से 23 तक के वर्दी भत्ता दिए जाने, समान काम समान वेतन लागू किए जाने जैसी इनकी प्रमुख मांगे हैं। इसी को लेकर यहाँ पर प्रदर्शन किया जा रहा है। सिरसा से खबर है यहाँ पर अगली देख लीजिए, कर्मचारियों की मांगों को लेकर अधिकारियों से मिला प्रतिनिधि मंडल। जी दोस्तों, हरियाणा पीडब्ल्यूडी कर्मचारी संघ संबंधित हरियाणा राज्य कर्मचारी संघ का प्रतिनिधि मंडल दोस्तों जन स्वास्थ्य जो बताया गया अभियांत्रिकी मंडल दो सिरसा के कार्यकारी अभियंता से उनके कार्यालय पर मिले हैं और दो घंटे के करीब यहाँ पर बातचीत हुई और सौहार्दपूर्ण मीटिंग दोस्तों बताया गया है हुई है और काफ़ी सारी मांगों पर सहमति भी बन गई है। यहाँ पर बताया गया है उपमंडल कलावली में वर्ष बताया गया है वर्ष, वर्ष 2022 के माह मार्च अप्रैल मई जून से कर्मचारियों के बकाया वेतन का भुगतान किया जाए, जिस बारे में अनेक बार यहां पर बताया गया कर्मचारी लिखित में भी दे चुके हैं। haryana kaushal rojgar nigam के तहत लगे कर्मचारियों की ड्यूटी के दौरान अगर अकस्मात मृत्यु हो जाती है तो परिवार को सरकारी यहाँ की तरफ से हिदायत है कि तीन लाख रुपए की सहायता राशि दिया जाए, मृतक के वारिस को नौकरी दी जाए। तो इस तरह की मांगे हैं। यहाँ पर एलटीसी का लाभ भी kosal rojgar nigam के कर्मचारियों को दिया जाए, यहाँ पर ये भी मांग साथ में उठाई है। और यहाँ पर आखिरी खबर देख लीजिए, नियमित करने की मांग को लेकर अतिथि अध्यापकों ने सीएम के नाम सौंपा है ज्ञापन। जहाँ दोस्तों नियमित करने की मांग को लेकर अतिथि अध्यापक लगातार प्रदर्शन करें। पिछले छह सात दिन से हर रोज प्रदर्शन किया जा रहा है और ज्ञापन दिए जा रहे हैं। अतिथि अध्यापक जो अतिथि अध्यापक हैं इन्होंने यहाँ पर आरोप लगाया है कि सरकार बनने से पहले 2014 में भी और दूसरी बार जब सरकार बनी थी उसमें जो इलेक्शन हुए थे 2019 में, उससे पहले भी दोस्तों दो बार इनको आश्वासन दिया जा चुका है कि सत्ता में आते ही भाजपा सरकार इनको पक्का कर देगी, नियमित कर देगी, लेकिन हर बार आश्वासन झूठा निकला है। तो जिस वजह से कर्मचारी यहाँ पर नाराज और चाहते हैं कि सत्रह साल से नियमित अध्यापकों की तुलना में इनको जो कम वेतन दिया जा रहा है वो समान काम समान वेतन लागू हो जाए और साथ में इनको नियमित कर दिया जाए। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.